दोस्तो भारती रेल्वे लगाता आ रही अपने पैसेंजर्स के जर्णी एक्स्प्रेंस को बहतर बनाने के लिए कोई ने कोई फैसले लेती हुए आ रही है और वंदे भारत एक्सप्रेसिस का एक बहुत ही बड़ा एक्जमपल है पmoi अपने लेजी बड़ाय है систем को बहुत है। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि थार एकनुमी सर्वीस हमारी इडियन डिल्वेज की एक ऐसी सर्वीस जिसमें आप लोग 6 त 7% कम फिर्पे करने के बावजुद भी AC में ट्रावल कर सकते हैं इस service के दोस्तों specially शुरुआत की गई थी उन लोगों के लिए जो कि third AC class में travel करना effort नहीं करते हैं इन third AC economy class के coaches में दोस्तों 11 birth आपको जाद देखने को मिलेगी as compared to normal third AC coach सीड जादा होने के विए से दोस्तों आपके congestion तो बड़ी जाता है लेकिन आपको third AC वाली journey experience जरूर मिलने वाली है तो Indian Airways की तरफ से दोस्तों March के end में ये update सामने आई थी कि pre fair को इसके ticket में से हटा दिया जाएगा जिससे कि all over this third AC economy class के fair में एक drop देखने को मिलेगा आप लोग को और वो लोग भी in coaches में travel करना afford कर सकेंगे जो कि sleeper class में भी फिलाल travel करते हैं इसका जो सबसे बड़ा फायदा है दोस्तों उनी लोग को होगा जो कि sleeper class में currently travel करते हैं और third AC में travel करना afford नहीं करते हैं क्योंकि आप लोग को तो पता ही है कि sleeper class और third AC class के fair में एक जमीन आसमान का फर्क हमें देखने को मिलता है जिसकी वैसे लोग effort नहीं कर पाते हैं इंटिकर्स को तो इसी का solution निकालते हुए हमारी Indian railways ने pre-fair को third AC economy class के fair से हटा दिया गया है दोस्तों Indian railways करने यह वाली है कि सबसे पहले जैसा कि आप सभी ने जाना कि third AC economy class के fair drop कर दिये गए है तो जैसे-जैसे sleeper coaches वाले लोग third AC economy में travel करना prefer करने लगेंगे तो sleeper coaches के जो संख्य आय ट्रेनों में से वो धीरे-धीरे करके कम कर दी जाएगी अब ऐसा नहीं होने वाला यहां पर कि एक ही दिन के अंदर सारे sleeper coaches किसी train में सहटा दिये गए और पूरी train ही जो है AC वाली हो गई ऐसा बिलकुल नहीं होने वाला है यह एक बहुत ही long term वाली चीज है जिसकी वाज़से train को एक सही speed पर maintain करना बहुत ही जादा मुश्किल हो जाता है यही एक सबसे बड़ा reason है जिसकी वाज़से लगता है कि इंडियन डिल्वेस आगे चलके अपने sleeper और जनरल coaches को अपने railway network से बाहर करने वाली है और उसकी जिगए थाड़े सी economy coaches लेने वाले हैं हाला कि दोस्तों इंडियन डिल्वेस की तरफ से दो साल पहले भी ऐसी बाते सामने आ रही थी कि sleeper और जनरल coaches बाहर हो जाएंगे railway network से लेकिन अब तक ऐसा नहीं हुआ और ये एक long term वाली चीज़ा तो होने भी नहीं वाली कि एक ही दिन में सभी sleeper coaches या फिर जनरल coaches को बाहर कर दिया जाए बाग इसको लेकर कि आप अपनी राए भी ज़रू दीजी चैनल पर नहीं तो चैनल को भी सब्स्राइब ज़रू कर लीजी मैं मिल तो आप से किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वन दे मातरम